अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik and I am here to teach you physics class ninth. आज हम स्टडी करेंगे चैप्टर नंबर वन का टॉपिक 1.7 Significant Figures. तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। Topic number 1.7 Significant Figures. इस चैप्टर में हमने बहुत से मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट स्टडी किए थे और वो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो किसी ना किसी चीज की वैल्यू मेजर कर रहे होते हैं। अब सवाल ये है कि वो वैल्यू जो हम मेजर कर रहे हैं, हम कितना श्योर हैं कि वो वैल्यू बिल्कुल ठीक है? क्वाइट पॉसिबल कि जिस इंस्ट्रूमेंट से आप मेजर कर रहे हैं वो इंस्ट्रूमेंट ही ठीक ना हो, वो इंस्ट्रूमेंट ही आपको रॉन्ग वैल्यूज दे रहा हो। ओके, सो जब भी आप कोई मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल कर रहे हो, मेक श्योर कि उस मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट की क्वालिटी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि वो आपको एक एक्चुअल वैल्यू आपको रिजल्ट में दे। So the first point is कि जब भी हम मेजरमेंट ले रहे हों, हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है वो क्वालिटी होना चाहिए, quality of instrument. Second thing कि अब जो ऑब्जर्वर जो कि उस इंस्ट्रूमेंट से रीडिंग मेजर कर रहा है, क्या उस ऑब्जर्वर में ये स्किल्स हैं कि वो रीडिंग मेजर कर सकता है? So second point, the most important, that is skills of observer. अगर हम एक एग्जांपल डिस्कस करें, जैसे कि हमने मीटर रूल में कहा था कि मीटर रूल में let's suppose कि ये एक स्केल है और यहां पर वो रीडिंग है जो मैंने मेजर करनी है। अब अगर तो मैं इस तरफ से देख रहा हूंगा तो मैं एग्जैक्ट रीडिंग नोट डाउन नहीं कर सकता। तो इसके लिए एक रूल है कि आप का आई कंटेक्ट जो है वो बिल्कुल उसके सामने होना चाहिए, तब ही आप एग्जैक्ट रीडिंग मेजर कर सकते हैं। सो it means कि अगर वो ऑब्जर्वर स्किलफुल है, अगर उसको पता है ये बात कि उसका आई कंटेक्ट बिल्कुल उसके सामने होना चाहिए, तब ही वो एग्जैक्ट रीडिंग मेजर कर सकता है। Okay, so the third point is number of observation.
अब लेट्स सपोज कि मैं एक चीज़ की लेंथ मेजर कर रहा हूँ और मैंने फर्स्ट टाइम जब लेंथ मेजर की तो उसका आंसर आया 14.2, मैंने सेकंड टाइम फिर से मेजर किया तो अब उसका आंसर आया 15.3 और मैंने थर्ड टाइम फिर मेजर किया, अब फिर उसका आंसर आया 15.3। तो अब क्वेश्चन ये है कि इनमें से कौन सी लेंथ एक्यूरेट है? तो लास्ट टू टाइम्स जो है वो 15.3 आंसर आया था, दैट्स वाई 15.3 जो है वो एक्यूरेट आंसर है। सो, अगर मैं फर्स्ट मेजरमेंट के बाद ही स्टॉप कर देता और मैं मजीद ऑब्जर्वेशंस ना करता तो मैं 14.2 मेजरमेंट नोट कर लेता। अब 14.2 मेजरमेंट जो कि ठीक नहीं थी, तो मुझे ये कैसे पता चला कि वो ठीक नहीं है? क्योंकि मैंने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस की। तो जब भी आप किसी भी चीज की मेजरमेंट ले रहे हो, आप उसकी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस करें, एटलीस्ट, एटलीस्ट 3 टू 4 टाइम्स उसको आप करें, तो तब आप ये एनालिसिस करें कि कौन सी मेजरमेंट जो है वो ज्यादा एक्यूरेट है, तो वो उसका एग्जैक्ट एक्चुअल आंसर होगा। ओके, सो ये थे कुछ फैक्टर्स जिससे आपकी मेजरमेंट जो है वो मेक श्योर की जा सकती है कि वो कितनी ज्यादा एक्यूरेट है या कितनी ज्यादा ठीक है। ओके, अब हम एक एग्जांपल डिस्कस करते हैं बुक की कि बेसिकली Significant Figures हैं क्या। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसकी डेफिनेशन नोट डाउन कर लेते हैं। Significant figure is all the accurately known digits and first doubtful digit are called significant figures. So, जितने भी accurately known digits होते हैं, मैं इसको अंडरलाइन कर रहा हूं, accurately known digits and first doubtful digit are called significant figures. अब एक एग्जांपल डिस्कस करते हैं कि स्टूडेंट ने एक बुक की लेंथ मेजर की और लेंथ मेजर करने के बाद उसका आंसर आया 18 मीटर्स।
तो क्वाइट पॉसिबल कि ये 19 भी हो सकता था या 17 भी हो सकता था। सो इस केस में अगर हम बात करें तो 1 जो है ये आपका बिल्कुल एक्यूरेट है और जो 8 है इसमें आपको डाउटफुल है। सो दैट्स वाई हम कहेंगे इसमें एक एक्यूरेट डिजिट है और एक जो है वो डाउटफुल डिजिट है। So the total number of significant figures is 2। Okay, तो इसमें total number of significant figures कितने हो गए? 1 एक्यूरेट एंड 1 डाउटफुल, तो टोटल हमारे पास 2 Significant Figures हो गए। अब एक और स्टूडेंट ने उसी बुक की लेंथ मेजर की और उसने उसका आंसर दिया 18.4 मीटर। अब इस केस में अगेन क्वाइट पॉसिबल कि 18.5 हो सकता था या 18.3 हो सकता था। सो, इस केस में क्या होगा कि ये जो 1 और 8 हैं ये एक्यूरेट हैं और ये जो 4 है ये डाउटफुल है। सो 2 एक्यूरेट्स हैं और एक डाउटफुल है, तो इस केस में नंबर ऑफ Significant Figures कितने हो जाएंगे? दैट आर 3। ओके, अब एक और स्टूडेंट ने उस बुक की लेंथ मेजर की तो उसने उसका आंसर निकाला 18.425। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें नंबर ऑफ Significant Figures कितने हैं, सो आप सोच रहे होंगे कि इसमें नंबर ऑफ Significant Figures 5 हैं, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं है। इसमें नंबर ऑफ Significant Figures 5 नहीं है, बिकॉज इसमें उसने एक वर्ड यूज किया कि हम इसको मीटर रूल से मेजर कर रहे हैं। सो मीटर रूल का लीस्ट काउंट क्या है? दैट इज 0.1 सेंटीमीटर। सो दैट मीन के पॉइंट के बाद आप एक डिजिट तक आप मेजरमेंट ले सकते हैं। सो इस केस में होगा क्या कि ये जो 2 और 5 है ये तो आप मेजर ही नहीं कर सकते, तो इस चीज को आप काउंट ही नहीं करेंगे कि ये आप मीटर रूल से फाइंड आउट ही नहीं कर सकते। सो इस केस में अगेन ये एक्यूरेटली होंगे और 1 जो है ये डाउटफुल होगा, तो इस केस में भी नंबर ऑफ Significant Figures कितने हो जाएंगे? जस्ट 3। ओके, अब अगेन जरा डेफिनेशन पर आ जाएं तो all the accurately known digits, मैंने यहां पर एस लिखा है, एंड फर्स्ट डाउटफुल डिजिट, तो यहां पर कोई एस नहीं लिखा। दैट्स मीन कि डाउटफुल डिजिट जो है वो हमेशा हमारा एक होगा और एक्यूरेटली जो है डिजिट्स वो एक या एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। जैसे कि आपने एग्जांपल्स में देखा कि इसमें 2 एक्यूरेट थे और एक जो है वो डाउटफुल था, तो total number of Significant Figures हमारे पास यहां पर आ गए 3। क्लियर? आई होप इस एग्जाम्पल से आपको ये क्लियर हो गया होगा कि हम Significant Figures जो हैं वो हम किस तरह से फाइंड आउट करते हैं किसी भी मेजरमेंट में से। क्लियर? अब हम रूल्स डिस्कस करते हैं कि आप Significant Figures को किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
So the rules to identify significant figures, कि आप Significant Figures को किस तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब अगर हम इसका फर्स्ट पॉइंट डिस्कस करें, इसका फर्स्ट अगर हम रूल डिस्कस करें, that is non zero digits are always significant. कि नॉन जीरो जो डिजिट होंगे वो हमेशा सिग्निफिकेंट होंगे। नॉन जीरो का मतलब क्या होता है कि जीरो ना हो, इसके अलावा कोई भी डिजिट जो है वो सारे क्या होंगे, सिग्निफिकेंट होंगे। जैसे अगर हम एग्जांपल लें तो 1, 2, 3 एंड सो ऑन, 5, 8, 9, ये सारे क्या हैं, ये Significant Figures हैं क्योंकि ये सारे नॉन जीरो डिजिट्स हैं। ओके, अब यहां पर मैंने कहा कि नॉन जीरो डिजिट जो है वो सिग्निफिकेंट होंगे, दैट्स मीन कि जीरो जो है वो Significant Figure नहीं है। लेकिन अब हम कुछ केस डिस्कस करेंगे जिसमें जीरो भी Significant Figure होगा। लाइक like, अगर हम इसका सेकंड रूल डिस्कस करें कि zero between two significant figures are also significant. Like zero जो है वो अगर दो Significant Figures के दरमियान में आ जाए तो वो जीरो भी Significant Figure कहलाएगा। अगर हम एग्जांपल डिस्कस करें लाइक 5001, तो आप देख सकते हैं कि 5 और 1 जो हैं वो Significant Figures हैं क्योंकि नॉन जीरो डिजिट्स हैं, तो इनके दरमियान में ये जो जीरोस हैं ये भी Significant Figures कहलाएंगे। So the total number of significant figure in this value is 4। Okay, clear? अब हम थर्ड पॉइंट डिस्कस करते हैं। So the third point is final और ending zeros in the right of decimal fraction are also significant. Like final or ending zeros in the right of decimal fraction. अब एग्जांपल से इसको क्लियर करते हैं। Like these are final और ending zeros in the right of decimal fraction. तो डेसिमल के राइट साइड पर आ जाएंगे तो ये जीरोस भी Significant Figures कहलाएंगे। ओके, अगर पॉइंट के राइट साइड पे जीरोस आ जाएं और वो फाइनल और एंडिंग जीरोस हों तो उन जीरोस को भी आप Significant Figures कहेंगे। और इस केस में हमारे पास Significant Figures कितने हो जाएंगे? They are 5। Clear? Similarly अगर हम फोर्थ रूल डिस्कस करें तो fourth rule, zeros written on the left side of decimal point for the purpose of spacing are not significant. अब इसको भी हम एग्जांपल से डिस्कस करते हैं। Like 0.00875. Now the zero is written on the left side of decimal point, तो डेसिमल पॉइंट की लेफ्ट साइड पे होगा वो zero, and for the purpose of spacing, तो purpose of spacing are not significant, तो ये जीरोस जो हैं ये Significant Figures नहीं कहलाएंगे। और इस केस में आपके जो नंबर ऑफ Significant Figures हैं they are 8, 7 and 5, so just 3 significant figures in this example. Clear? I hope आपको इस एग्जांपल से ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि जो भी डेसिमल पॉइंट की लेफ्ट साइड पर जीरोस होंगे या जो स्पेसिंग पर्पस के लिए हम इस्तेमाल करते हैं उन जीरोस को हम Significant Figures नहीं कहेंगे। अब लास्ट पॉइंट डिस्कस करते हैं। In whole numbers Ending one or more zeros may or may not significant. The ending one or more zeros without decimal point, okay, without a, a decimal point may or may not significant. अब इसकी भी एग्जांपल डिस्कस करते हैं। अब इस केस में ये जो एंडिंग जीरोस हैं, ये एक होल नंबर है और इस होल नंबर में ये जो एंडिंग जीरोस हैं ये सिग्निफिकेंट हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते। One thing must kept in mind कि ending zeros without a decimal point, कोई डेसिमल पॉइंट नहीं है, और अब इस केस में एंडिंग जीरोस जो है ये सिग्निफिकेंट हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, बिकॉज इस केस में हमें ये चीज क्लियर नहीं हो रही कि इसमें कौन सा जीरो जो है वो पोजीशन को लोकेट कर रहा है या इनमें कौन सा जीरो जो है वो एक मेजरमेंट का एक्चुअल पार्ट है। सो दैट्स वाई हम ये श्योरिटी से नहीं कह सकते कि ये जीरो भी सिग्निफिकेंट है या नहीं है। तो इस केस में हम Significant Figures को शो करने के लिए हम इसको साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करते हैं। लाइक like अगर मैं इसको साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करूं तो ये हो जाएगा 25 मल्टीप्लाई बाय 10 raised to the power 4। Okay, तो इस तरह से आपको क्लियर हो जाएगा कि आपके नंबर ऑफ Significant Figures जो हैं वो इसमें कितने हैं। क्लियर? आई होप आपको ये लेक्चर समझ आ गया होगा। अब हम एक एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं लास्ट पर, उससे आपका ये कंसेप्ट मजीद क्लियर हो जाएगा। So the example number 1.4 is find the number of Significant Figures in each of the following values, also express them in scientific notation. तो आपको कुछ वैल्यूज दी हुई हैं जिसमें आपने Significant Figures भी आपने फाइंड आउट करने हैं और आपने इसको साइंटिफिक नोटेशन में भी कन्वर्ट करना है। सो ए 100.8 सेकेंड। सो अगर हम इसका सोल्यूशन पढ़ें, all the four digits are significant. तो जितने फोर डिजिट्स जो हैं ये सिग्निफिकेंट हैं बिकॉज 1 और 8 जो है वो तो नॉन जीरो हैं। अगेन नॉन जीरो जो है वो सारे सिग्निफिकेंट होते हैं। अब जीरोस जो हैं वो क्योंकि उसके दरमियान में आ रहे हैं तो वो जीरोस भी Significant Figures कहलाएंगे। And the zeros between the two significant figures 1 and 8 are significant. To write the quantity in scientific notation, we move the decimal point 2 places to the left.
Thus 100.8 second is equals to 1.008 multiplied by 10 raised to the power 2 second. तो साइंटिफिक नोटेशन जो है ये हम अब एक लेक्चर में पढ़ चुके थे, जिसमें आई होप आपको ये सारा कंसेप्ट क्लियर होगा, तो आप इस वैल्यू को इजीली साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट कर सकते हैं। Now the B is 0.00580 kilometer. Now the fourth point is कि zeros written on the left side of decimal point for the purpose of spacing are not significant. तो इसमें जो लेफ्ट साइड पे जीरोस हैं वो सिग्निफिकेंट नहीं होंगे और सिर्फ 580 जो है वो सिग्निफिकेंट होगा। So the answer is the first two zeros are not significant. They are used to space the decimal point. The digit 58 and the final zero are significant. Thus, there are three significant figures. In scientific notation, it can be written as 5.80 multiplied by 10 raised to the power minus 3 kilometer. Clear? तो इसमें जस्ट तीन Significant Figures हैं। Now the C 210.0 gram. तो अगेन इसमें जो जीरोस हैं वो आपके एंडिंग जीरोस हैं and in the right of the decimal fraction. तो जो right of the decimal fraction होते हैं वो भी Significant Figures कहलाते हैं। सो इस केस में हमारे पास फोर Significant Figures हैं। सो अगर इसका हम सोल्यूशन पढ़ें, the final zero is significant since it comes after the decimal point. तो क्योंकि डेसिमल पॉइंट के बाद आ रहा है तो इसलिए वो भी सिग्निफिकेंट होगा। And the zero between last zero and one is also significant because it comes between the significant figures. Thus, the number of significant figure in this case is 4. In scientific notation, it can be written as 210.0 gram is equals to 2.100 multiplied by 10 raised to the power 2 grams. Clear? I hope इस एग्जाम्पल से आपको Significant Figures का कंसेप्ट मजीद क्लियर हो गया होगा। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। सो टेक केयर, अल्लाह हाफिज।